दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, तुम चलने का हौसला तो करो, दिशाएं बहुत हैं, कांटों की फिक्र मत करो, तुम्हारे साथ दुआएं बहुत हैं। दोस्तों, इसी कड़ी में मैं हूं Ranveer Jakhar, team chemistry CLC Sikar. आज अपन बात कर रहे हैं diamond test series for NEET 2023 part four है। टॉपिक अपने पास कौन सा है भला? हेलो एल्केन, यानी कि पूरी कंप्लीट ट्वेल्थ है अपने पास। Halo alkane and halo arene, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, amine, biomolecule, chemistry in everyday life. ठीक है, चलो बात करते हैं सवाल नंबर जीरो वन की, यानी कि वन जीरो वन की। क्या कह रहा है दोस्तों? ये कह रहा है कि जो आपको सीक्वेंस रिएक्शन में दे रखा है उसमें प्रोडक्ट बता दो, फाइनल प्रोडक्ट कौन सा होगा भला। ठीक है, चलो अल्कोहल दे रखा है, अल्कोहल यानी कि साइक्लोहेक्सेनॉल दे रखा है। कंसंट्रेट H2SO4 क्या काम करता है दोस्तों? डिहाइड्रेटिंग एजेंट है ये, डिहाइड्रेशन का काम करेगा। किसका फॉर्मेशन कर देगा? साइक्लोहेक्सीन का फॉर्मेशन कर देगा। बी आर टू लाइट अगर दे रखा हो दोस्तों तो किसका काम करता है? एलाइलिक रिएक्शन करता है, यानी कि डबल बॉन्ड के ठीक पड़ोसी कार्बन से H को रिमूव करके free radical substitution reaction show करता है और उसके अल्फा पे क्या लगा देगा? हेलोजन लगा देगा, यानी कि अपने को बी आर दे रखा है तो बी आर लगा देगा, यहाँ बी आर आ गया। अब अपने को क्या दे रखा है दोस्तों? एक्वस KOH दे रखा है और एक्वस KOH क्या देता है? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करता है। एल्कोहलिक KOH एलिमिनेशन रिएक्शन शो करता है। यहाँ अल्कोहलिक KOH नहीं है, एक्वस है, तो ये इसके ऊपर अटैक करेगा दोस्तों और बी आर को रिमूव कर देगा, यानी कि क्या मिल जाएगा? एलाइलिक अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अपने पास आंसर कौन सा आ जाएगा? फोर्थ। तो फोर्थ अपना आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल अपने को जीरो टू दे रखा है दोस्तों, आइडेंटिफाई सी को आइडेंटिफाई करना है। अब अपने को C three H seven I दे रखा है, इसकी रिएक्शन करवा दो। अल्कोहलिक KOH के साथ में रिएक्शन करवानी है, इसका मतलब एलिमिनेशन करेगा दोस्तों। अब अपने पास क्या दे रखा है कि C S three, C H two, C H two और आई, या तो ये इसका आइसोमर हो सकता है या फिर इसकी स्ट्रक्चर कौन सी हो सकती है, इसका दूसरा आइसोमर यानी कि प्रोपाइल आयोडाइड हो सकता है या फिर आइसोप्रोपाइल आयोडाइड हो सकता है। इन दोनों में से दो ही पॉसिबिलिटी है। अब इन दोनों में से किसी के साथ भी अल्कोहलिक KOH के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों। अल्कोहलिक KOH आपको बताया एलिमिनेशन का काम करेगा, दोनों से ही अपने को क्या मिलेगी दोस्तों? ये मिल जाएगी, यानी कि प्रोपीन मिल गई। प्रोपीन फिर NBS के साथ में रिएक्शन करेगी दोस्तों। NBS यानी कि बी आर टू और लाइट वाली कहानी है दोस्तों, यानी कि NBS N bromosuccinimide के साथ में अगर आप इसको हीट कर दोगे तो अल्फा पे डबल बॉन्ड के ठीक पड़ोसी कार्बन पे यानी कि अल्फा पे हाइड्रोजन को रिमूव करके वहां पे बी आर का एडिशन हो जाएगा, जिस रिएक्शन का नेम क्या है? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है दोस्तों। तो यहाँ पे अल्फा है, अपने पास क्या आ जाएगा दोस्तों? बी आर आ जाएगा, डबल बॉन्ड बरकरार रहेगा। फिर अपने KCN के साथ में रिएक्शन करवा दो, अल्कोहलिक KCN, अब ये कैसा होता है दोस्तों, आयनिक होता है। कौन सी रिएक्शन शो करेगा, S N two reaction show करेगा। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड और जहां बी आर को आपने रिमूव कर दिया और क्या आ जाएगा, सी एन, साइनाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। अगर ए जी सी एन दिया होता तो आइसोसाइनाइड मिलता। तो एस एन टू टाइप की रिएक्शन हो गई है कि सी एन ने अटैक किया, क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये आंसर हो सकता है, नहीं हो सकता क्योंकि बी आर उसने लगाया नहीं होगा। और कौन सा आ जाएगा, एलाइलिक और उसके साथ में सी एन, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकेंड। ठीक है, चलो तो अपना आंसर मिल गया सेकेंड। इसी कड़ी में आगे बात करें तो जीरो थ्री नंबर सवाल ये देख लो क्या दे रखा है दोस्तों, एक तो एरोमेटिक दे रखा है और एक एलिफेटिक दे रखा है, और क्या बना रहा है, एल्काइल बेंजीन। तो इस रिएक्शन का नेम क्या होता है, वुड्स फिटिंग रिएक्शन बोला जाता है दोस्तों। तो वुड वुड्स फिटिंग रिएक्शन कहाँ है, ये अकेली फिट्स फिटिंग रिएक्शन है, ये वुड्स फिटिंग रिएक्शन है, इसका मतलब इसको मिला दो बी के साथ। एलिफेटिक अकेली अगर एलिफेटिक का हैलाइड दे रखा है, सोडियम और ड्राई ईथर का आना, वुड्स रिएक्शन की याद दिलाना, और अकेला एरोमेटिक हैलाइड दे रखा हो तो सोडियम और ड्राई ईथर का आना, फिर फिटिंग रिएक्शन का बन जाना दोस्तों, तो ये फिटिंग रिएक्शन है दोस्तों। फिर ये कौन सी रिएक्शन दे रखी है, benzene diazonium, benzene diazonium halide दे रखा है आपको, C U two, C U two X two दे रखा है, और अगर कॉपर के साथ में हेलोजन दे रखा हो तो उसे सैंडमेयर रिएक्शन बोला जाता है, और कॉपर अकेला दे रखा हो उसके साथ में एच एक्स की रिएक्शन करवा रहा हो तो उसे गाटरमान रिएक्शन बोलते हैं। तो आप याद रख सकते हो दोस्तों, गटर अकेला होता है, इसका मतलब कॉपर अकेला मिलेगा वो गाटरमान रिएक्शन मिलेगी। तो इसकी इसके साथ में आपने रिएक्शन करवाई तो ये कौन सी रिएक्शन है, सैंडमेयर रिएक्शन है। एन ए आई एसीटोन के साथ में रिएक्शन करवाते हो एल्काइल हैलाइड की तो इसका मतलब आयोडीन का फॉर्मेशन होता है, यानी कि एल्काइल आयोडीन बनता है। इस रिएक्शन को अपन क्या बोलते हैं, फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया बोला जाता है, फिंकेलस्टाइन रिएक्शन। तो मिला दो दोस्तों, फर्स्ट को बी के साथ में, सेकंड को ए के साथ में। तो फर्स्ट को आपने ए के साथ में मिलाया है, फर्स्ट को आपने बी के साथ में मिलाया दोस्तों, तो बी आपके पास दो लोगों के पास बी, दो लोगों के पास बी है, किस किस के पास, फर्स्ट और थर्ड के पास। फिर सेकंड को मिलाइए दोस्तों, सेकंड आपका किसके साथ मिल रहा है, ए के साथ में, यानी कि इन दोनों में से कोई एक आंसर है। ठीक है, फिर नेक्स्ट चलिए आपने कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, सैंडमेयर रिएक्शन है। तो सैंडमेयर यानी कि डी के साथ में कौन मिल रहा है दोस्तों, ये, और लास्ट वाली आपकी कौन सी है, फिंकेलस्टाइन रिएक्शन है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर अपने को मिल जाएगा। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे अपन बात करें तो आपको क्या दे रखा है दोस्तों, जीरो फोर नंबर सवाल। अब इसकी रिएक्शन एच बी आर के साथ में एल्कीन दे रखी है। एल्कीन कौन सी रिएक्शन शो करता है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करता है दोस्तों। तो पहले किसका एडिशन होगा, देखिए H पॉजिटिव यानी कि इलेक्ट्रोफाइल एडिशन रिएक्शन शो करता है तो H positive पहले अटैक करेगा और इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन आपको मिल गया, फिर रीअरेंजमेंट हो जाएगा, हाइड्रोजन शिफ्टिंग हो जाएगी दोस्तों। हाइड्रोजन की शिफ्टिंग के कारण मोर स्टेबल कार्बोकैटायन में कन्वर्ट हो जाएगा। ये कार्बोकैटायन कौन सा है, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन। अब आपके पास में कौन अटैक कर देगा, बी आर नेगेटिव न्यूक्लियोफिलिक यानी कि एडिशन रिएक्शन शो कर देगा। ये न्यूक्लियोफाइल इसके साथ में आ गया तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करता है, कौन भला, एल्कीन। तो न्यूक्लियोफाइल ने इसके पास अटैक कर दिया, क्या मिल जाएगा दोस्तों, अब इसका नेम हो गया one bromo one methyl cyclopentane का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। सिक्स मेंबर में कन्वर्ट हो नहीं सकती, सिक्स मेंबर में कन्वर्ट कब होती है, फाइव मेंबर रिंग है, रिंग से अटैच कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो रिंग में एक्सपेंशन हो जाएगा, और रिंग पे पॉजिटिव चार्ज है तो रिंग में क्या हो जाता है, कॉन्ट्रेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो हाइड्रोजन की शिफ्टिंग हुई है और मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन में कन्वर्ट हो गया। आंसर अपना कौन सा मिल गया, थर्ड। तो थर्ड अपना आंसर मिल गया। नेक्स्ट आगे बात करें तो जीरो फाइव नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि कौन सा मेजर प्रोडक्ट आपका ईथर नहीं मिलेगा। अब ईथर मेजर प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। आपने विलियमसन ईथर सिंथेसिस रिएक्शन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो ये तो है न्यूक्लियोफाइल आपका, ये तो न्यूक्लियोफाइल है और एल्काइल हैलाइड के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव, इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज, ये एस एन टू टाइप की रिएक्शन होती है और किसका फॉर्मेशन हो जाता है, विलियमसन ईथर सिंथेसिस मिलता है दोस्तों, ईथर मिलता है। इसके लिए कंडीशन होती है कि ये कितना भी बड़ा हो सकता है यानी कि मोटा हो सकता है, लेकिन ये अल्काइल हैलाइड कैसा होना चाहिए दोस्तों, छोटा होना चाहिए यानी कि स्मॉल साइज का होना चाहिए। अगर ये लार्ज साइज का होगा तो ये इसका क्या कर देगा, एलिमिनेशन कर देगा, फिर ई टू रिएक्शन हो जाएगी दोस्तों, आप ईथर मेजर प्रोडक्ट नहीं बना पाओगे, एनसीईआरटी में स्पष्ट लिखा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए दोनों छोटे हैं, इसका मतलब यहाँ से ये इसके ऊपर अटैक कर देगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, ईथर। यहाँ देखो दोस्तों एल्काइल क्लोराइड अब आपको क्या दे दिया दोस्तों, टर्सरी ब्यूटाइल क्लोराइड दे रखा है, यानी कि ये वाला ग्रुप दे दिया है, Cl दे दिया, टर्सरी ब्यूटाइल क्लोराइड, और न्यूक्लियोफाइल आपका छोटा है और एल्काइल हैलाइड आपका मोटा है, यानी कि उल्टी रिएक्शन हो जाएगी। इसका मतलब अब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ना होकर कौन सी रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन रिएक्शन होगी। इसका मेजर प्रोडक्ट आइसोब्यूटिलीन मिलेगा, न कि ईथर। इसका मतलब इस रिएक्शन से आप ईथर का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड। यहाँ देखिए दोस्तों ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा, इसको भगा देगा, इसका मतलब इससे विलियमसन ईथर सिंथेसिस का फॉर्मेशन कर सकते हो। अब यहाँ पे मोटी भैंस दे रखी है, यानी कि न्यूक्लियोफाइल बड़ा है और एल्काइल हैलाइड छोटा है, तो ये ईथर का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। तो अपने ईथर का फॉर्मेशन कौन नहीं कर पाएगा, सेकंड नहीं कर पाएगा, सेकंड आंसर मिल जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो जीरो सिक्स नंबर सवाल एस एन वन रिएक्शन, अब आपको पता है दोस्तों S N one reaction directly proportional stability of intermediate carbocation के। तो आप हेलोजन को रिमूव कर दो, इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन बना लो। इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन में भी दोस्तों आप क्या देख सकते हो, ए बी सी सबसे ज्यादा stability, A for aromatic, B for back bonding, C for CPM. सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है, एरोमेटिक, उसके बाद में बैक बॉन्डिंग और उसके बाद में सीपीएम, उसके बाद में बेंजाइलिक, उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, three degree, two degree, one degree और इनका नंबर आता है। तो इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन बनाइए, सीएल को हटाइए, कार्बोकेटायन मिल गया, सीएल को हटाइए दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन मिल गया, सीएल हटाइए, इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन मिल गया, सीएल हटाइए और इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन हो गया, यही मिला। अब देखो ए फॉर एरोमेटिक, एरोमेटिक कोई है क्या इसमें से? नहीं है दोस्तों। अब बेंजीन की बात नहीं हो रही दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकेटायन यानी कि पॉजिटिव चार्ज के कारण क्या होना चाहिए, एरोमेटिक होना चाहिए। एग्जांपल की अगर अपन बात करूं तो मैंने ऐसे लिख दिया, तो ये क्या है दोस्तों, टू पाई इलेक्ट्रॉन है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, ये एरोमेटिक ऐसा होना चाहिए। तो यहाँ पे बैक बॉन्डिंग होगी दोस्तों, यानी कि lone pair of electron back bonding में पार्टिसिपेट कर लेगा, तो बी भी मिल गई, बी भी मिल गई तो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो गई दोस्तों। ये भी अपना lone pair of electron conjugation participate करवा देगा तो बैक बॉन्डिंग हो गई। फिर अगर अपन बात करें तो इसमें कॉन्जुगेशन है, इसमें भी दोस्तों कॉन्जुगेशन है, इसमें ज्यादा कॉन्जुगेशन है, इसमें कम कॉन्जुगेशन है, तो R is more stable than S. अब ऐसे कैसे डिसाइड करेंगे सबसे ज्यादा स्टेबल है back bonding carbocation most stable होगा ड्यू टू कॉन्जुगेशन। क्यों भला ऐसा क्यों हो जाता है? क्योंकि जब ये lone pair of electron back bonding में पार्टिसिपेट करवा देगा यानी कि कॉन्जुगेशन में, तो ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। यानी कि जैसे इसने अपना लोन पेयर डोनेट किया तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ऑक्टेट कंप्लीट मिल जाएगा, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, यही तो मिला। ऑक्टेट कंप्लीट हो गया तो स्टेबिलिटी क्या हो गई, बढ़ गई। इसमें किसी भी कंडीशन में इन दोनों में ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हो सकता, यानी कि कॉन्जुगेशन हो सकता है लेकिन ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होगा, तो ये दोनों में ऑक्टेट कंप्लीट होगा। अब इन दोनों में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा है, जल्दी कौन डोनेट करेगा, ईएन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है दोस्तों कंजूसी के। ईएन जिसकी ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा कंजूस होगा, इसका मतलब लोन पेयर जल्दी डोनेट नहीं करेगा। तो इन दोनों में से कौन है दोस्तों, नाइट्रोजन की ईएन कम है तो वो जल्दी डोनेट करेगा, ऑक्सीजन की ईएन ज्यादा है तो इसका मतलब धीरे धीरे डोनेट करेगा। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी दोस्तों, क्यू की, उसके बाद में पी की, क्योंकि ये ऑक्टेट कंप्लीट कर देगा। इन दोनों में से कॉन्जुगेशन की बात करें तो एलाइलिक ग्रुप है और ये कौन सा है, बेंजाइलिक, तो benzylic carbocation is more stable than allylic. तो क्या आ जाएगा दोस्तों, ये ऑर्डर आ जाएगा Q P R S. Q P R S किसमें है दोस्तों, दो लोगों में क्यू है, इसका मतलब आर एस, इसमें एस आर हो गया, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 107 नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों, बिल्कुल लॉलीपॉप सवाल था, यानी कि बेंजाइलिक अल्कोहल आपको दे रखा है। बेंजाइलिक अल्कोहल की अगर अपन बात करें तो बेंजाइल ग्रुप किसको बोला जाता है, यानी कि बेंजीन दे रखा है और साथ में कार्बन दे रखा है, तो ये बेंजाइल ग्रुप है दोस्तों। यहाँ पे आपने OH लगा दिया तो इसको क्या बोलेंगे, बेंजाइलिक अल्कोहल बोलेंगे। बेंजाइलिक अल्कोहल ये आपका एलाइलिक ग्रुप है, यानी कि ये एलाइल है। यहाँ OH लगा दिया तो आपको एलाइलिक अल्कोहल मिल जाएगा। बेंजाइलिक की बात करें तो बेंजीन से जस्ट कार्बन, यानी कि बेंजाइल कार्बन होना चाहिए, ठीक है, और इसके पड़ोस में OH होना चाहिए, तो ये बेंजाइलिक से एक ज्यादा कार्बन हो गया, ये अपना नहीं हो सकता। ये देखो बेंजीन CH2, ये बेंजाइल ग्रुप हो गया और इसके साथ में OH है, ये अपना आंसर हो गया। फिर अपने ये प्रोपेनॉल दे दिया दोस्तों। फिर अपने क्या दे रखे हैं, यहाँ पे अगर OH होता तो बेंजाइलिक है, लेकिन ये तो पड़ोस के पास है, इसका मतलब ये बेंजाइलिक है नहीं है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकेंड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो स्वार्ट रिएक्शन आपको पता है दोस्तों किसके प्रिपरेशन के लिए यूज की जाती है। स्वार्ट रिएक्शन किसके लिए यूज की जाती है, फ्लोराइड के प्रिपरेशन के लिए यूज करते हैं, यानी कि आप एल्काइल हैलाइड ले लो, एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन आप किसके साथ करवा दो दोस्तों, AgF के साथ में रिएक्शन करवा दो, HgF2 के साथ में रिएक्शन करवा दो, COF2 के साथ में रिएक्शन करवा दो। इनकी प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हैं तो अपने को क्या मिलता है, फ्लोराइड मिलता है। तो फ्लोराइड बनाने के लिए यूज करते हैं, प्रिपरेशन के लिए यूज करते हैं, तो कौन सा है, फ्लोराइड, ठीक है। स्वार्ट रिएक्शन है, फिंकेलस्टाइन रिएक्शन है, वो आयोडाइड के लिए यूज की जाती है, आयोडीन, आयोडीन के प्रिपरेशन के लिए यूज की जाती है ना। नेक्स्ट आगे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, कह रहा है कि which of the following compound will not give white PPT with aqueous AgNO3, यानी कि व्हाइट पीपीटी की बात हो रही है। AgNO3 के साथ में वही रिएक्शन करेगा जो मोर स्टेबल इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन करता हो, यानी कि SN1 type की रिएक्शन हो गई। एक्वस का नाम जहां भी आ गया इसका मतलब SN1 reaction हो गई, ठीक है। तो यहां से इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाओगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, एंटी एरोमेटिक हो गई, ये एंटी एरोमेटिक हो गई। एंटी सबसे लिस्ट स्टेबल होती है दोस्तों, ठीक है। उसकी बात नहीं कर रहा कि uncle is more stable than aunty, ना ना, aunty is more stable than uncle, उनकी बात नहीं कर रहा दोस्तों, मैं इस एंटी एरोमेटिक कंपाउंड की बात कर रहा हूं। यहाँ पे क्या है दोस्तों, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है और फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गई, इसका मतलब कैसी हो गई, एंटी एरोमेटिक। एंटी कोई बनना नहीं चाहती, इसका मतलब ये सबसे लिस्ट स्टेबल है, ये ही रिएक्शन देना पसंद नहीं करेगी। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। सेकंड दोस्तों सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन हो गए, यानी कि सात वाली रिंग हो गई और सेवन मेंबर रिंग है तो मोर स्टेबल है, यानी कि सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन हो गए, एरोमेटिक हो गई। ये क्या हो गया दोस्तों, टू पाई इलेक्ट्रॉन हो गया और एरोमेटिक हो गई। साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, four n plus two pi electron को फॉलो करता है, इसका मतलब वो एरोमेटिक है। यहाँ पे बात करें तो इसको भगा दोगे तो क्या आ जाएगा, एक नन्ही सी जान पर दो पीएच है, इसका मतलब ये भी दे देगा, यानी कि दो दो बेंजीन रिंग के साथ मजे से कॉन्जुगेशन कर रहा है। यहाँ सी एच टू और सी एच थ्री है, ठीक है। तो ये तो दे देगा लेकिन एंटी एरोमेटिक नहीं देगा, तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट।
वन वन जीरो सवाल नंबर की अगर अपन बात करें तो the dipole moment of C S three F is greater than C S three C L. ये स्टेटमेंट कैसा है दोस्तों? बिल्कुल सरासर झूठा है, ठीक है, झूठी लाइन है ये बिल्कुल। C S three C L और सी एस थ्री एफ, इन दोनों में से डाइपोल मोमेंट किसका ज्यादा होता है? क्लोरीन का। क्यों? क्योंकि साइज मेन फैक्टर हो जाता है यहाँ पे। इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव, इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज, इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज। कोई कहता है कि इसकी ईएन ज्यादा है तो ये इलेक्ट्रॉन ज्यादा खींचना चाहिए, नहीं, इसका साइज छोटा हो गया, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी तो आने वाले इलेक्ट्रॉन को ये क्या कर देता है? रिपल करता है। तो ये अपने आप से इलेक्ट्रॉनों को दूर भगाएगा, अपनी ओर नहीं लाएगा। इसलिए क्या हो जाती है दोस्तों, इसके डायपोल मोमेंट की अगर अपन बात करें तो कम हो जाता है, किसका वाला? सीएल से कम हो जाता है। सीएल का ज्यादा हो गया क्योंकि इसका साइज बड़ा हो गया, तो लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज में रिपल्शन नहीं होगा, रिपल्शन नहीं होगा तो इसका मतलब क्योंकि साइज मेन फैक्टर हो गया यहाँ पे, ईएन से आप नहीं देख पाओगे, इन दोनों में क्या है, साइज मेन फैक्टर हो गया। तो इसका ज्यादा था, ये कह रहा है कि उसका ज्यादा है, इसका मतलब सरासर झूठी लाइन। अब वो कह रहा है कि minus I effect of chlorine is more than fluorine, नहीं नहीं वो तो गलत बोल रहा है, फ्लोरीन का ज्यादा होता है, क्यों? क्योंकि इसकी बेचारे की ईएन ज्यादा है, सबसे कंजूस मक्खी चूस आदमी है, इसका मतलब ये भी इनकरेक्ट। तो दोनों इनकरेक्ट हो गए दोस्तों। पढ़ लो कौन से दोनों इनकरेक्ट है, दोनों इनकरेक्ट कौन से हैं दोस्तों, फोर्थ में है। नेक्स्ट आगे बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, वन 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 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो phenol on reaction with B R two in C S two की प्रेजेंस में रिएक्शन करवा दो दोस्तों। फिनोल आपको दे रखा है, फिनोल का ब्रोमिनेशन करवा दो दोस्तों, किसकी प्रेजेंस में, बी आर टू और सी एस टू की प्रेजेंस में रिएक्शन करवानी है, तो क्या मिल जाएगा, ओ एच का कौन सा इफेक्ट होता है, प्लस एम, प्लस एम के साथ साथ कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, इसका माइनस आई इफेक्ट होता है। तो ऑर्थो और पेरा प्रोडक्ट बना देगा ये, यहाँ पे क्या आ जाएगा बी आर, एक बार ऑर्थो पे और एक बार पेरा पे, तो मेजर प्रोडक्ट आपका कौन सा मिलेगा दोस्तों, पेरा मिलेगा। लेकिन यहाँ मेजर की बात नहीं की है उसने, सिर्फ रिएक्शन की बात करी है और प्रोडक्ट की बात करी है, तो ऑर्थो और पेरा दोनों प्रोडक्ट मिल जाएंगे। अकेला पेरा नहीं पूछा, अगर मेजर पूछता तो अकेला पेरा की बात होती। Two four six tri bromo phenol की अगर अपन बात करें, ब्रोमोफिनोल की अगर अपन बात करें तो क्या है भला, वो तो ब्रोमीन वाटर के साथ में अगर इसकी रिएक्शन करवा देते हैं, यानी कि बी are to और वाटर के साथ में या एक्वस बी are to के साथ में रिएक्शन करवा देते तो ये व्हाइट पीपीटी बना देता दोस्तों। यहाँ पे क्या आ जाता, B R B R B R आ जाता, ठीक है। अपने को क्या चाहिए था, बी are to और सी एस टू के प्रेजेंस में रिएक्शन करवानी थी, तो ऑर्थो और पेरा प्रोडक्ट मिल जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। मेटा ब्रोमोफिनोल बन नहीं सकता दोस्तों, मेटा क्यों नहीं बन सकता, मेटा की अगर अपन बात करें तो माइनस वाला होता तो वो मेटा डायरेक्टिंग होता, अब ये प्लस वाला है, प्लस एम कहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करता है, ऑर्थो और पेरा पे, तो भूखा इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पे जाएगा दोस्तों, ऑर्थो और पेरा पे जाएगा। नेक्स्ट सवाल की बात करें दोस्तों तो वन वन टू नंबर सवाल दे रखा है, ये कौन सी रिएक्शन दे रखी है दोस्तों, कोल्बे स्मिथ रिएक्शन दे रखी है, यानी कि फिनोल की एनओएच के साथ में रिएक्शन करवा दो।
तो दोस्तों फिनोल की NaOH के साथ में रिएक्शन करवाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, एसिड बेस। एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, आंखों ही आंखों में कुछ बात हुई और सोडियम फिनोक्साइड का फॉर्मेशन हो गया, एसिड बेस रिएक्शन हो गई। अब इसकी किसके साथ रिएक्शन करवा दो दोस्तों, CO2 के साथ में रिएक्शन करवा दो। CO2 के साथ में रिएक्शन करवाओगे दोस्तों तो क्या मिल जाएगा, OH और COO नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। फिर इसको H पॉजिटिव दे देना दोस्तों, क्या मिल जाएगा, सैलिसिलिक एसिड। इसकी मैकेनिज्म आपने पढ़ी हुई है कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, सैलिसिलिक एसिड। सैलिसिलिक एसिड का यूज मेडिसिन में करते हैं, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सैलिसिलिक एसिड। सैलिसिल्डिहाइड की अगर अपन बात करें तो क्लोरोफॉर्म के साथ में बेस की रिएक्शन करवाते हैं तब राइमर-टीमान रिएक्शन में बनता है दोस्तों, क्या भला, सैलिसिल्डिहाइड बनता है। तो यहाँ अपने क्या मिल रहा है, सैलिसिलिक एसिड मिल जाएगा, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट नंबर। 113 नंबर, वही बात आ गई दोस्तों। ये कौन सी रिएक्शन है, राइमर-टीमान रिएक्शन है। और राइमर-टीमान रिएक्शन में आपको इलेक्ट्रोफाइल स्पीसीज जो मिलती है वो डीसीसी मिलती है, यानी कि डाइक्लोरोकार्बिन मिलती है। यहाँ पे क्या दे रखा है, Cl, यहाँ पे Cl H, बेस के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो एसिड बेस रिएक्शन हुई दोस्तों, और एक Cl को भगा दो, क्या मिल जाती है दोस्तों, Cl Cl, इसको क्या बोला जाता है, ये इलेक्ट्रोफाइल है आपका, ये क्या है भला, DCC, डाइक्लोरोकार्बिन है। तो इलेक्ट्रोफाइल इसमें क्या होता है दोस्तों, डाइक्लोरोकार्बिन होती है। तो डाइक्लोरोकार्बिन आपका क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सोडियम बोरोहाइड्रेट आपको पता है दोस्तों किसको रिड्यूस करता है, ये एसिड हैलाइड को रिड्यूस कर देता है। एसिड क्लोराइड अगर आपको दे रखा हो तो उसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है। एस्टर को हाथ भी नहीं लगाता, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की तरफ देखता नहीं है, कार्बोक्सिलिक एसिड की तरफ देखता नहीं है, ठीक है। एस्टर एनहाइड्राइड इनको रिड्यूस नहीं कर सकता। ये केवल किसको रिड्यूस करता है, एसिड हैलाइड को रिड्यूस कर देगा, एल्डिहाइड को रिड्यूस कर देगा, कीटोन को अल्कोहल में रिड्यूस कर देगा और इमीन को रिड्यूस कर देगा। इमीन यानी कि कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन है तो उस इमीन को रिड्यूस कर देगा। तो एस्टर की तरफ नहीं देखेगा, सिर्फ कार्बोनिल कंपाउंड को किसमें चेंज कर देगा, अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। इसमें देखो अल्कोहल को रिड्यूस कर दिया उसने पार्सली, इसमें वैसे का वैसा पड़ा है एस्टर, एस्टर को रिड्यूस नहीं करेगा, सिर्फ कार्बोनिल कंपाउंड को रिड्यूस करेगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकेंड आ जाएगा। फिर अगर अपन बात करें तो ये एनसीईआरटी का हूबहू सवाल है, क्या पूछा गया है दोस्तों, बॉइलिंग पॉइंट पूछा गया है, increasing order of boiling point. अब आपको पता है दोस्तों बीपी डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है किसके, मोलिकुलर वेट के, इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है किसके भला, साइड चेन के, यानी कि ब्रांच के, ठीक है। साइड चेन जितनी ज्यादा होगी, साइड चेन यानी कि ब्रांच जितनी ज्यादा होगी, इसका मतलब उसमें सरफेस एरिया कम हो जाएगा, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स डिक्रीज हो जाएंगे, तो बीपी डिक्रीज हो जाता है दोस्तों। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो इसमें एक ब्रांच है, इसमें कोई ब्रांच नहीं है, इसमें बहुत ज्यादा ब्रांच है, नकलियों से सावधान, इनकी कोई ब्रांच नहीं है, तो इसका मतलब इसकी सबसे ज्यादा मिलेगा क्या भला, बीपी सबसे ज्यादा मिलेगा बी का।
इसमें दो ब्रांच हो गई, इसमें एक ही ब्रांच मिली, इसका मतलब ए और यहाँ पे क्या मिल जाएगी सी, तो बी ए सी अपना आंसर आ जाएगा दोस्तों। देख लो बी ए सी किसका है, बी ए और सी, बी ए और सी। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो वन सिक्स नंबर सवाल अपने को क्या दे रखा है, बेंजीन दे रखा और बेंजीन की रिएक्शन करवाने की बात हो रही है किसके साथ, ओलियम के साथ। ओलियम क्या होता है दोस्तों, H two S O four और H two S O four में क्या डाल दो दोस्तों, एस ओ थ्री डाल दो, इन दोनों का मिक्सचर यानी कि क्या मिलेगा H two S two O seven, यानी कि पायरो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड मिला है दोस्तों। यानी कि दो H two S O four के मॉलिक्यूल को अगर अपन हीट करते हैं, एच टू रिमूव कर देते हैं तो क्या मिलता है, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड मिलता है। इसमें जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो कौन होता है, एस ओ थ्री होता है। तो एस ओ थ्री होता है, तो एस ओ थ्री यहाँ पे सल्फोनेशन में किसका काम करता है, इलेक्ट्रोफाइल का काम करता है। और क्या मिल जाएगा दोस्तों, बेंजीन सल्फोनिक एसिड मिल जाएगा। इस बेंजीन सल्फोनिक एसिड की NaOH के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो पहले एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, फिर कह रहा है कि इसको हीट कर दो तो इसके फ्यूज उड़ जाएंगे, S O three good leaving group है वो भाग जाएगा और क्या मिल जाएगा दोस्तों, सोडियम फिनोक्साइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। और सोडियम फिनोक्साइड को आप H दे देना, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, अपने को फिनोल यानी कि कार्बोलिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। तो अपने को कार्बोलिक एसिड यानी कि फिनोल मिल जाएगा दोस्तों। फाइनल प्रोडक्ट अपने से पूछा था। नेक्स्ट सवाल आपको क्या दे रखा है दोस्तों, एनसीईआरटी का खूबसूरत सा सवाल कि सीओ है और सीओ के साथ में टू एच टू दे दिया तो इसका मतलब किसका फॉर्मेशन हो गया, मेथेनॉल का। मेटल ऑक्साइड की प्रेजेंस में ये रिएक्शन करवाई जाती है, आपको पता है लुकास रीजेंट, तो ये तो अल्कोहल का टेस्ट होता है दोस्तों। इन्वर्टेज, इन्वर्टेज आपको फर्मेंटेशन रिएक्शन में यूज करते हैं, आपको याद आ रहा होगा धुंधला धुंधला। माल्टोज की कहानी अलग है दोस्तों, क्यों, क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट हो गया। अब अपने बात हो रही है कि यहाँ पे क्या यूज करोगे, मेटल ऑक्साइड का यूज करोगे दोस्तों। हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हैं, मेथेनॉल मिलता है, वुड स्पिरिट मिलता है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, वन वन एट नंबर सवाल। ये आपका सवाल क्या है दोस्तों, ये सवाल आपको दे रखा है एनसीईआरटी में हेलो एल्केन और हेलो एरीन में जो इंट्रोडक्शन दे रखा है उसमें दे रखा है कि कौन सी मेडिसिन क्या काम आती है। याद करिए क्लोरैमफेनिकोल, क्लोरैमफेनिकोल कैसी होती है दोस्तों, टाइफाइड फीवर के लिए यूज की जाती हैं। तो क्लोरैमफेनिकोल टाइफाइड फीवर के लिए यूज की जाती हैं। और थायरोक्सिन, थायरोक्सिन की बात करें तो आपको पता है थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज करती हैं और जिससे क्या हो जाता है दोस्तों, गोइटर हो जाता है यानी कि गलगंड रोग हो जाता है इसकी कमी से। उसके बाद में यानी कि आयोडीन की कमी से। फिर अगर अपन बात करें तो क्लोरोक्वीन, क्लोरोक्वीन ये वही लिखा हुआ है दोस्तों, किसमें भला, हेलो एल्केन हेलो एरीन यानी कि फर्स्ट पेज पे लिखा हुआ है। किसके लिए यूज की जाती है, मलेरिया के लिए यूज की जाती है। और क्लोरा, क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म को कौन नहीं जानता भला, किसके लिए यूज की जाती है, एनेस्थीसिया है ये तो।
यानी कि बेहोश करने के लिए यूज कर जा, करती जाती हैं। तो क्लोरमफेनिकोल को मिला दो किसके साथ भला, टाइफाइड यानी कि सी के साथ। अब सी दो लोगों के पास है दोस्तों। दूसरे की अगर अपन बात करें तो थायरोक्सिन हार्मोन टाइफाइड के लिए यूज किया जाता है, तो किसके साथ मिला दो दोस्तों, सी के साथ मिला दो। तो थायरोक्सिन यानी कि सेकंड वाला किसके साथ मिला है, थायरोक्सिन, थायरोक्सिन मिला दो दोस्तों किसके साथ में भला, गलगंड के साथ में, तो डी के साथ में मिला दो। तो सी के साथ में इधर क्या था ए, इधर क्या मिल गया डी, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा सेकंड। क्लोरोक्विन मलेरिया में यूज करते हैं दोस्तों, और, और क्लोरोफॉर्म आपको पता है बी यानी कि एनेस्थीसिया में यूज करते हैं, तो कौन सा आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 119 नंबर सवाल की बात करें तो देखो ए आर का सवाल है, presence of nitro group at ortho and para position increase the reactivity of a haloarene toward nucleophilic substitution reaction। एकदम सच्ची बात बोल रहा है दोस्तों। ये कह रहा है कि अगर अपने यहाँ पे ऑर्थो और पेरा पे, ये एल्काइल हैलाइड एरिल हैलाइड की बात कर रहा है दोस्तों, एरिल हैलाइड यानी कि हेलो एरिन, एरिल हैलाइड हो गया, हेलो एरिन की बात कर रहा है दोस्तों। अगर अपने इसके ऑर्थो या पेरा पे कौन सा लगा देंगे, electron withdrawing group. Electron withdrawing group में भी इन्होंने कौन सा लगा दिया, NO2 लगा कर दे दिया। अब NO2 कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस एम, यानी कि इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप है। और इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप क्या काम कर देगा दोस्तों, इसमें सिंगल बॉन्ड में जो डबल बॉन्ड के करेक्टर आ रहे थे उसको खत्म करने का प्रयास करेगा। इससे जो इंटरमीडिएट मिलता है अपने को क्या मिलता है दोस्तों, कि कहते हैं ना कि चोर को क्या मारो, चोर की मां को मारो ताकि चोर पैदा ही ना हो। इसके लिए कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर आ रहे थे, पहले उन डबल बॉन्ड के करेक्टर को खत्म करिए, फिर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो पाएगी। इसीलिए अपने इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप लगाया है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या लगा दिया एक्स, और यहाँ पे क्या आ जाएगा कोई न्यूक्लियोफाइल, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ आपने NO2 लगा रखा है। अब ये नेगेटिव चार्ज जो इंटरमीडिएट बना है ये जितना ज्यादा स्टेबल होगा रेट ऑफ रिएक्शन उसका उतना ही ज्यादा होगा, यानी कि रिएक्टिविटी को इंटरमीडिएट कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही क्या मिलेगा ज्यादा। ठीक है, तो माइनस वाले कहने का मतलब है ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के प्रति क्या कर देंगे भला, रिएक्टिविटी को इंक्रीज कर देंगे। ये साची बात बोल रहा है दोस्तों। इसका रीजन क्या है, रीजन ये है कि इसका इंटरमीडिएट कार्बेनाइन जितना ज्यादा स्टेबल होगा रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही क्या होगा ज्यादा होगा। ये कह रहा है कि nitro group being electron withdrawing group, जी हाँ साची बात बोल रहा है। आगे पढ़िए, decrease the electron density on benzene ring, ये भी साची बात बोल रहा है, लेकिन इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। एक्सप्लेन करने के लिए आपको क्या चाहिए था कि इंटरमीडिएट कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही क्या होगा ज्यादा। बात सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, इसका मतलब दोनों सही है बात। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, डीहाइड्रेटिंग हाइड्रेशन की बात कर रहा है। डिहाइड्रेशन करवा दो अल्कोहल का कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में, तो क्या देखते हैं दोस्तों, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाओ, लुप्त उठाओ, जिस कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी रेट ऑफ रिएक्शन उसका उतना ही क्या मिलेगा ज्यादा मिलेगा। ये वन नंबर पे मिला, ये टू नंबर मिला, ये भी टू नंबर मिला और ये भी टू नंबर यानी कि टू डिग्री मिला दोस्तों।
अब स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा है, इसमें कॉन्जुगेशन ज्यादा है, इसमें कॉन्जुगेशन इतना सा है, इसमें नहीं है, ये 2 डिग्री है, ये 1 डिग्री है। बताओ सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी है, 4 की, उसके बाद में 3 की, उसके बाद में 2 की और उसके बाद में 1 की। क्यों? क्योंकि इसमें कॉन्जुगेशन ज्यादा है, इसमें कॉन्जुगेशन कम है, इसमें कॉन्जुगेशन नहीं है, हाइपर कॉन्जुगेशन है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन बिल्कुल कम है, यानी कि 1 डिग्री मिला है। तो क्या ऑर्डर आ जाएगा, 4 3 2 1, 4 3 2 1 मिला लो दोस्तों, क्या आ जाएगा, 4 3 2 1, 4 3 2 1। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो 21 नंबर सवाल क्या करें कि आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन शो करता है दोस्तों। अब आपको पता है आयोडोफॉर्म टेस्ट शो कौन करता है, carbonyl compound having C S three C O group, यानी कि methyl ketone. Carbonyl compound having C S three C O group, methyl ketone जिसके पास है वो हेलोफॉर्म यानी कि आयोडोफॉर्म टेस्ट शो करता है। And alcohol having C S three C H O H group, यानी कि अल्कोहल भी शो करता है। अल्कोहल कौन सा शो करेगा, जो 1 डिग्री और 2 डिग्री अल्कोहल हो वही शो करेगा और कोई शो नहीं करेगा। यानी कि C S three C H O H group या तो 1 डिग्री हो या 2 डिग्री हो, तो ये दोनों क्या है, हेलोफॉर्म टेस्ट शो करेंगे। आयो, आयोडीन प्लस बेस के साथ में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर देंगे, येलो पीपीटी का फॉर्मेशन कर देंगे, यानी कि आयोडोफॉर्म का। तो इसके पास देखिए ऐसा ग्रुप है, इसका मतलब ये शो करेगा। मिथाइल कीटोन है दोस्तों, ये भी शो करेगा। ये देखो भले 2 डिग्री है ना, C S three C H O H group इसके पास है, 1 डिग्री या 2 डिग्री, 3 डिग्री होता तो वो रिएक्शन नहीं करेगा, क्योंकि उसके पास अल्फा एच नहीं होगा। ये भी शो करेगा। ये देखो मिथाइल कीटोन नहीं है, ये इथाइल कीटोन हो गया, ये शो नहीं कर सकता। तो कितने लोग कर देंगे, ए बी सी, 3 लोग कर देंगे, ये डी नहीं कर पाएगा। तो ए बी सी कितने लोग हैं दोस्तों, ए बी सी, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो 122 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, does not react with sodium bisulphite. अब आपको पता है दोस्तों सोडियम बाइसल्फाइट किसके साथ रिएक्शन करता है, सोडियम बाइसल्फाइट खुद एक कैसा है, बल्कि न्यूक्लियोफाइल है, वो बल्कि के ऊपर अटैक नहीं कर पाएगा। और सोडियम बाइसल्फाइट के साथ में कार्बोनिल कंपाउंड को कार्बोनिल कंपाउंड के प्यूरिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज किया जाता है इसको, यानी कि क्रिस्टलाइजेशन बन जाती है, यानी कि व्हाइट क्रिस्टलिन सॉलिड मिलता है, जिसको वापस आप एसिडिक या बेसिक मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करवा दोगे दोस्तों तो वापस आपको कार्बोनिल कंपाउंड मिल जाता है। इसलिए इस रिएक्शन का यूज अपन क्या किसमें करते हैं, कार्बोनिल कंपाउंड के प्यूरिफिकेशन एंड सेपरेशन में किया जाता है। तो देख लो दोस्त, सारे के सारे एल्डिहाइड रिएक्शन करते हैं, कीटोनों में only on aliphatic methyl ketone reaction करता है, बाकी में कीटोन में ले लोगे तो उसमें क्राउडिंग इंक्रीज हो जाएगी और एरोमेटिक कीटोन रिएक्शन नहीं कर पाएगा, क्यों? क्योंकि उसके ऊपर रिएक्टिविटी कम हो गई है कॉन्जुगेशन के कारण। तो ये मिथाइल कीटोन है दोस्तों, ये रिएक्शन कर लेगा, ये रिएक्शन कर लेगा, ये इथाइल कीटोन हो गया दोस्तों, ये रिएक्शन नहीं कर पाएगा, ये एसीटोन हो गया दोस्तों, मिथाइल कीटोन ये कर लेगा। तो कौन सा नहीं कर पाएगा, अगले ने पूछा है कौन रिएक्शन नहीं करेगा, इसका मतलब थर्ड आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है अपने को, वन टू थर्ड नंबर सवाल, ये कह रहा है कि इसको इसमें कन्वर्ट करो। ये क्या है, सीने में हो एसिड, सिनेमिक एसिड। अब देखो एक कार्बन कम करवा रहा है अगला, एक कार्बन कम करवा रहा है तो आप पहले क्या करोगे, एक कम कार्बन का प्रयास करोगे कम करने का। के एम एन ओ फोर से अगर आप इसका ऑक्सीडेशन करवा दोगे तो आपको पता है इसका पहले ऑक्सीडेशन हो जाएगा, डबल बॉन्ड ही ब्रेक हो जाएगा, डबल बॉन्ड को ब्रेक करके ये बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट कर देगा, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। फिर वो कह रहा है कि आयोडोफॉर्म के साथ में रिएक्शन करवा दो, आयोडोफॉर्म के साथ में रिएक्शन करवाओगे दोस्तों तो क्या मिल जाएगा, यानी कि सी एच और सी एच सी ओ और सी एच थ्री, ये किस में चेंज हो जाएगा दोस्तों, आयोडोफॉर्म में। आई टू और आपको क्या दे दिया दोस्तों, बेस दे दिया, क्या मिल जाएगा, पी एच सी एच और सी ओ और ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज, और आपको क्या मिल गया दोस्तों, आयोडोफॉर्म मिल गया। फिर वो कह रहा है कि एच पॉजिटिव दे दो इसको, क्या मिल जाएगा, सीने में हो एसिड उसे बोला जाता है सिनेमिक एसिड, ये मिल गया दोस्तों। इसका मतलब सेकंड आंसर आ जाएगा। थर्ड वाले से क्या कर दोगे दोस्तों, रिडक्शन करवा दोगे, रिडक्शन करवा दोगे तो ये डबल बॉन्ड भी रिड्यूस हो जाएगा और ये भी रिड्यूस हो जाएगा। अब आई टू के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो आई टू इसके साथ में रिएक्शन कर देगी, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड वापस क्या कर देगी, रिडक्शन कर देगी, कार्बोनिल कंपाउंड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगी। तो आंसर अपने से पूछा गया था कौन सा है भला, सेकंड। नेक्स्ट सवाल टोलुइन दे रखा है, टोलुइन की क्रोमिल क्लोराइड के साथ में सी एस टू की प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हो तो क्रोमियम कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है, यानी कि इसकी टोलुइन के साथ में रिएक्शन करवाओगे, ऑक्सीडेशन बाय क्रोमाइल क्लोराइड दे रखा है दोस्तों, तो C H O C R O H और सी एल टू की ट्वाइस, ये क्या मिलता है, क्रोमियम कॉम्प्लेक्स मिलता है, जिसका फिर हाइड्रोलाइसिस करवा दोगे तो बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। इस रिएक्शन का नेम होता है इटार्ड रिएक्शन। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, इटार्ड रिएक्शन। स्टीफन रिडक्शन आपको पता है कि साइनाइड का रिडक्शन होता है कि आपको क्या दे रखा हो, आर सी ट्रिपल बॉन्ड दे रखा हो दोस्तों, स्टेनस क्लोराइड के साथ में रिएक्शन करवा दो, इसको बोलते हैं क्या भला, स्टीफन रिडक्शन बोला जाता है, स्टीफन रिडक्शन, स्टीफन रिएक्शन बोला जाता है। इमीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, इमीन का फिर आप क्या करवा देना दोस्तों, हाइड्रोलाइसिस करवा देना, क्या मिल जाएगा आपको, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। इस रिएक्शन को स्टीफन रिडक्शन बोलते हैं। H V Z Hell Volhard reaction, Hell Volhard reaction आपको पता है कार्बोक्सिलिक एसिड के अल्फा पे अगर हाइड्रोजन है तो हेल वोल्हार्ड रिएक्शन होती है। हेल वोल्हार्ड जिलेंस्की रिएक्शन की अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे दिया, अल्फा पे अगर हाइड्रोजन है तो वो किसके साथ में रिएक्शन करता है, रेड फास्फोरस प्लस एक्स टू के साथ में रिएक्शन करवा दो, एक्स टू मतलब हेलोजन और एच टू ओ दे दिया, अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है, या अल्फा पे हेलोजन आ जाएगा।
और रोजनमुंड रिडक्शन आपको पता है दोस्तों, एसिड हैलाइड यानी कि एसिड क्लोराइड है उसको क्या करवा दो, पार्शियली रिडक्शन करवा दो PdBSO4 quinoline की प्रेजेंस में या CaCO3 की प्रेजेंस में, तो क्या मिल जाता है, एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है। ये रिएक्शन अपनी कौन सी है, इटार्ड रिएक्शन है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो क्या दे रखा है, सी टू एच टू दे रखा है, इसका हाइड्रोलाइसिस करवा दो दोस्तों, कुचरोव रिएक्शन है ये, यानी कि C H triple bond C H दे रखा है और फिर आपको क्या दे दिया, प्लस टू, और इसके दिल में H two S O four डाल दो दोस्तों, दिल में H two S O four डाल दो, कितने टेम्परेचर पे, थ्री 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 केल्विन पे आपकी एनसीईआरटी कहती हैं। तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, C H two double bond C H और ओ एच, इनोल फॉर्म मिल गई दोस्तों। इनोल किस में कन्वर्ट हो जाएगी, कीटो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, एल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। अपने से क्या पूछा है दोस्तों, एक्स पूछा है, इंटरमीडिएट पूछा है, आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, एलाइल अल्कोहल, कौन सा है ये, सॉरी विनाइल अल्कोहल मिल जाएगा। कौन सा, विनाइल अल्कोहल मिल गया दोस्तों, ये आपको मिला है विनाइल अल्कोहल। आगे बात करें तो 126 नंबर सवाल क्या कर रहा है, chlorine of ethyl benzene with Cl2 in presence of heat and light आपको दे रखा है, वन क्लोरो टू फिनाइल एथेन का फॉर्मेशन होता है, तो आपको क्या दे रखा है, इथाइल बेंजीन दे रखा है दोस्तों, ये आपको इथाइल बेंजीन दे दी। फिर कह रहा है कि क्लोरीन की रिएक्शन करवा दो, यानी कि लाइट की प्रेजेंस में हीट कर दो दोस्तों, इसका मतलब ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गई, ठीक है। फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या बन जाएगा दोस्तों, आपका ये फ्री रेडिकल मिलेगा और यहाँ पे क्या चिपका देना दोस्तों, Cl। अब इसका नेम क्या हो जाएगा, वन क्लोरो वन फिनाइल और इथेन का फॉर्मेशन हो गया, और वो क्या कर रहा है, one chloro two phenyl ethane, इसका मतलब सरासर झूठ बोल रही है दोस्तों ये, तो झूठी लाइन हो गई। फिर ये क्या कर रहा है, reaction involving free radical intermediate, जी हाँ फ्री रेडिकल मिलता है, इसका मतलब ये बात सही है, लेकिन ये ऊपर वाली बात गलत है। तो पहला स्टेटमेंट सही, दूसरा सॉरी पहला इनकरेक्ट दूसरा करेक्ट, कौन से में है दोस्तों, पहला सही दूसरा गलत, ना जी, पहला इनकरेक्ट दूसरा स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, करेक्ट है, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकेंड। सवाल नंबर 27 क्या कह रहा है दोस्तों, what is the major product of the following reaction, इसी की बात हो रही है। तो देख लो दोस्तों, ये आइसोप्रोपाइल बेंजीन दे रखा है, यानी कि क्यूमीन दे रखी है, कमी नहीं दे रखी है, इसमें KMnO4 KOH डाल दो दोस्तों, तो अल्फा पे या तो क्या होना चाहिए, ए का हाइड्रोजन होना चाहिए, एनी एटम के साथ में मिनिमम वन अल्फा एच है, मिनिमम क्या है, वन अल्फा एच है, या फिर क्या है दोस्तों, किसी भी एटम के साथ में double bond triple bond present है, तो KMnO4 K2Cr2O7 इसको किस में चेंज कर देगा, बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट कर देगा।
ठीक है, अब यहाँ पे क्या दे रखा है, मिनिमम वन अल्फा एच दे रखा है KMnO4, और इसको पहले कुक में चेंज करेगा, यानी कि बेसिक मीडियम दे रखा है तो पहले कुक बना देगा, इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा, ये बना देगा दोस्तों C double O negative K positive, यानी कि कुक बना देगा, और एच पॉजिटिव दे रखा है बाद में, इसको किसमें चेंज कर देगा, बेंजोइक एसिड में। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, बेंजोइक एसिड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है, 128 नंबर सवाल। 128 नंबर सवाल की बात करें तो ये कह रहा है कि कॉलम दे रखा है, फर्स्ट और सेकंड को मिला दो दोस्त। क्या दे रखा है, हेक्सेन वन ओल को हेक्सेन एल में कन्वर्ट करना है। Hexane one ol one two three four five six, ठीक है, और क्या दे रखा है, ओल दे रखा है, इसको किसमें कन्वर्ट करना है, एल्डिहाइड में कन्वर्ट करना है। तो एल्डिहाइड में कन्वर्ट करवा रहा है, इसका मतलब क्या कर रहा है, K M N O four K two C R two O seven, इनका यूज नहीं करना चाहता वो वो तो वन डिग्री अल्कोहल को किसमें चेंज कर देते हैं दोस्तों, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं, सी डब्ल्यू एच में चेंज कर देते हैं। और क्या चेंज कर देगा दोस्तों, ये दे दिया, इसका नेम क्या है, पीसीसी। इससे अच्छा और कौन होगा बताओ, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, यही तो दे रखा है पीसीसी। तो पीसीसी बहुत अच्छा साधन है इसको इसमें कन्वर्ट करने के लिए। फिर क्या दे रखा है, साइक्लोहेक्सेनोन टू साइक्लोहेक्सेनोल, यानी कि इस बार कीटोन कन्वर्ट करवा रहा है वो किसमें, अल्कोहल में। तो अल्कोहल में इसका मतलब वो क्या करवा रहा है दोस्तों, रिडक्शन करवा रहा है, और रिडक्शन के लिए एक ही मात्र रीजेंट है, वो कौन है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, रिडक्शन कर देगा दोस्तों। फिर वो क्या कर रहा है, पैराफ्लोरोटोलुइन कन्वर्ट इनटू बेंजल्डिहाइड। अब बेंजल्डिहाइड की बात कर रहा है दोस्तों, यानी कि टोलुइन आपको दे रखा है, और ये किसमें कन्वर्ट करवा रहा है दोस्तों, बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट करवा रहा है। कह रहा है फ्लोरीन वैसे का वैसा पड़ा रहना चाहिए, इसका मतलब टोलुइन का ऑक्सीडेशन यानी कि सी एस थ्री का ऑक्सीडेशन करवा के एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर रहा है। ये कौन सी रिएक्शन, या तो इटार्ड रिएक्शन से कर सकते हो, या फिर आप इसकी किसके साथ रिएक्शन करवा के सी आर ओ थ्री और एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ में, यानी कि क्रोमिक ऑक्साइड से भी इसका ऑक्सीडेशन करवा सकते हो, ठीक है। फिर आफ्टर हाइड्रोलाइसिस करवा के आपको क्या मिल जाता है, बेंजल्डिहाइड। या फिर साइड चेन का पहले क्लोरिनेशन करवाओ, उसके बाद में हाइड्रोलाइसिस करवा दो, तो भी आपको क्या मिलता है, बेंजल्डिहाइड। तो मिला दो दोस्तों, पहला पहले के साथ, दूसरा तीसरे के साथ, और तीसरा दूसरे के साथ, तो वन थ्री टू आंसर आ जाएगा, one three two one three two, यानी कि थर्ड आंसर आ जाएगा वन थ्री टू। नेक्स्ट सवाल क्या कर रहा है, 129 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो ये साइनाइड को कार्बोनिल कंपाउंड में कन्वर्ट यानी कि कीटोन के प्रिपरेशन के लिए मेथड है दोस्तों। ये इसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव, इसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव, इस पे नेगेटिव, ग्रिग्नार्ड रीजेंट आपको दे रखा है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे आ जाएगी, क्या मिल जाएगा, सी एस थ्री सी, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, पीएच डबल बॉन्ड और एन और साथ में Mg और X। अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवा दो दोस्तों, इसका भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, इमीन का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा तो मोरियन एटम, यहाँ पे OH, इस पे H, इस पे OH, इस पे H, इसका मतलब अमोनिया भी रिमूव हो जाएगी, यहाँ पे OH आ जाएगा तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, एक नन्ही सी जान पर दो OH नहीं खटा सकते, क्या मिल जाएगा PH, एक कार्बन पर दो OH नहीं मिला, इसका मतलब डबल बॉन्ड CH2 और CH3, ये मिल गया दोस्तों, यानी कि इथाइल और C6H5, यानी कि फर्स्ट आंसर आ गया है आपका। जी हाँ। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो ये कौन सा है, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन का है दोस्तों। एल्डोल कंडेंसेशन आपको पता है अल्फा हाइड्रोजन है तो इसके पास में बेसिक मीडियम में यानी कि वीक बेसिक मीडियम में पहले किसका फॉर्मेशन हो जाता है, एसिड बेस रिएक्शन, यानी कि कार्बोनिल कंपाउंड के अल्फा हाइड्रोजन के एसिडिक करेक्टर को शो करता है। क्या मिल जाएगा दोस्तों, एनाइन, कार्बेनाइन का फॉर्मेशन हो गया जो स्टेबल है ड्यू टू कॉन्जुगेशन। अब ये दूसरे मॉलिक्यूल के साथ में रिएक्शन करता है दोस्तों, दूसरा मॉलिक्यूल यानी कि साइक्लोहेक्सेनोन आपको दे रखा है, ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आ जाएगी, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, देखते ही देखते अपने को क्या मिल जाएगा, ये मिल गया। यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, double bond, double bond oxygen और यहाँ पे ऑक्सीजन, फिर इसको H दे देना, ये मिल गया alpha beta, beta hydroxy carbonyl compound का फॉर्मेशन हो गया। फिर हीट करने का साइन और दे रखा है कि बेसिक मीडियम में हीट कर दो, क्या करवा दो, एलिमिनेशन करवा दो। ये मोर एसिडिक एच है, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे और OH लिविंग ग्रुप के रूप में बाहर, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे डबल बॉन्ड। पहले कभी अल्फा अल्फा बीटा हुआ करते थे, वहां पे अब क्या आ गई, अल्फा बीटा अनसेचुरेशन आ गई दोस्तों, अल्फा बीटा अनसेचुरेशन आ गई, तो आपको आंसर कौन सा मिल गया, थर्ड आंसर मिल गया। फिर अगर अपन बात करें तो देखो 131 नंबर सवाल क्या कर रहा है दोस्तों कि कोई ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड दे रखा है C six H twelve O, give positive test with two four dinitrophenyl hydrazine, two four D N P के साथ में ये कार्बोनिल कंपाउंड को आइडेंटिफाई आपके एनसीईआरटी में नीचे जस्ट लाइन लिखी हुई है कार्बोनिल कंपाउंड में, यानी कि अमोनिया अमोनिया डेरिवेटिव के साथ में रिएक्शन करवाते हो, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, उसमें जो आपको डब्बे में रिएक्शन दे रखी है उसके ठीक नीचे दे रखा है कि two four D N P derivative जो है वो कौन से कलर का होता है, येलो, सॉलिड, ठीक है, रेड, कैसा भी हो सकता है, ऑरेंज, सॉलिड होता है, बट ये कार्बोनिल कंपाउंड को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है, यानी कि कार्बोनिल कंपाउंड को इसी से आइडेंटिफाई किया जाता है, चाहे वो एल्डिहाइड हो चाहे वो कीटोन हो, ठीक है। तो इसका मतलब कार्बोनिल कंपाउंड का ही टेस्ट हो गया, इसको ब्रेडी रीजेंट भी बोला जाता है, but negative with Tollens reagent. अब टोलेन रीजेंट के साथ में तो एल्डिहाइड रिएक्शन करता है, कीटोन तो मना कर देता है साहब, तो इसका मतलब एल्डिहाइड, तो ये कह रहा है कि नेगेटिव टेस्ट, इसका मतलब एल्डिहाइड को हटा दो।
एल्डिहाइड एक ही ऑप्शन में था। अब ये दो बच गए। फिर वो शुरू शुरू में पढ़िए, वो क्या कह रहा है, ऑप्टिकली एक्टिव, ऑप्टिकली एक्टिव, क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? नहीं है। क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव, ये ऑप्टिकली एक्टिव था बट ये एल्डिहाइड आ गया तो टोलेन टेस्ट दे देगा, ये अपना आंसर नहीं हो सकता। ये ऑप्टिकली एक्टिव है, जी हाँ। क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? नहीं हो सकता। C S three C S three same हो गया, तो एक ही आंसर आ गया दोस्तों। अब इसकी रिएक्शन करवा दो, टू फोर डी एन पी क्या होता है दोस्तों, टू फोर डी एन पी यानी कि two four di nitro phenyl hydrazine का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। ये मिल गया, इसको ब्रेडी रीजेंट बोलते हैं। ये कार्बोनिल कंपाउंड के साथ में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, टू फोर डाई नाइट्रोफिनाइल हाइड्रेजोन, यानी कि जोन बनेगा डोन, लेकिन वो उसका सपना अधूरा का अधूरा रहेगा जब तक मोटू पतलू है, क्योंकि उसको बनने नहीं देंगे डोन। तो ये क्या मिल जाएगा, हाइड्रेजोन मिल जाएगा दोस्तों। तो इसका मतलब ये कार्बोनिल कंपाउंड का टेस्ट होता है, कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। ऑप्टिकली एक्टिव दे दिया ना दोस्तों, तो सीधा सीधा ही आंसर दे दिया उसने। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो कार्बोनिल कंपाउंड को क्लीमेंसन रिडक्शन है, ये किसमें चेंज करना है दोस्तों, सी एच टू में एल्केन में कन्वर्ट। वुल्फ नाचते नाचते कुछ कर गया, कार्बोनिल कंपाउंड को एल्केन में चेंज कर गया, तो इसका मतलब ये भी एल्केन में। Red phosphorus plus H I Donne reagent होता है दोस्तों। आप याद करिए बायोमोलिक्यूल में ये रिएक्शन है कि आपने ग्लूकोज में रेड फास्फोरस के साथ में लॉन्ग टाइम तक हीट किया तो किसमें चेंज हो गया, एल्केन में। इसका मतलब कार्बोनिल कंपाउंड जितने भी हैं, यानी कि ऑक्सीजन कंटेनिंग कंपाउंड जितने भी, जिसमें ऑक्सीजन आ रहा है उसको किसमें चेंज कर देगा, एल्केन में, यानी कि ये सुधारने का काम करता है। ये डोन रीजेंट है, यानी कि किसमें चेंज कर देगा, सी एच टू में। तो तीनों में क्या बन गई दोस्तों, एल्केन बनती है। तो कार्बोनिल कंपाउंड कन्वर्ट हो गए एल्केन में। ये कह रहा है एल्डिहाइड कीटोन नाजी, ये कह रहा है एल्कीन, ये कह रहा है एल्केन, तो कौन सा आंसर मिल जाएगा, थर्ड आंसर मिल जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो देखो कुक दे दिया, इलेक्ट्रोलाइसिस करवा दिए, कौन सी रिएक्शन हो गई, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस हो गई दोस्तों। इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, इलेक्ट्रोड लगा दो, क्या मिल जाएगा दोस्तों, फ्री रेडिकल मिलेंगे आपको। ये रेडिकल मिला, ये रेडिकल मिला। अब इसमें क्या करवा दो, कॉन्जुगेशन करवा दो। आप चाहो तो ये भी बना सकते थे, यानी कि आपने ये बना दिया डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और इसके बीच में ये लगा दिया, बट इससे ज्यादा स्टेबल है कौन सा भला, बेंजीन बन जाएगी, यानी कि आपने कॉन्जुगेशन करवा दिया, यहाँ डबल बॉन्ड यहाँ डबल बॉन्ड, इन दोनों ने आपस में कपलिंग कर ली, किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, बेंजीन का फॉर्मेशन हो गया। तो बेंजीन हाईली स्टेबल है, पता नहीं ये कौन सा नशा करती है जो सबसे ज्यादा स्टेबल है। किसका नशा है दोस्तों, इसको एरोमेटिसिटी का है, यानी कि कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन का नशा है दोस्तों। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे दिया दोस्तों, कंसंट्रेट H2SO4 दे दिया। तो ये तो carboxylic acid react with alcohol give ester, esterification reaction हो गई दोस्तों। तो यहां से OH और यहां से H निकाल दो दोस्त, क्या मिल जाएगा, C S three C H two C O और O और यहाँ पे सी टू एच फाइव।
ये मिला दोस्तों इथाइल यानी कि सी टू एच फाइव। अब इसकी C S three M G B R excess में आपको दे रखा है, रिएक्शन करवा दो एम जी बी आर, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, पहले तो ये वाला ग्रुप जाएगा तो कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा, C H two C O और सी एस थ्री। फिर वो कह रहा है कि एक्सेस में दे रखा है तो C S three M G B R के साथ में दोबारा रिएक्शन करवाइए तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल गया C S three C H two, यहाँ पे क्या मिला सी एस थ्री, इधर भी सी एस थ्री, तो दो बार सी एस थ्री आ जाएगा दोस्तों। अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवा देना, हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो टर्सरी अल्कोहल का फॉर्मेशन हो गया, तो एक इथाइल ग्रुप और दो सी एस थ्री, क्यों? क्योंकि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ने दो बार रिएक्शन की है, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के पास दो सी एस थ्री किसके पास है, पहले के पास दो सी एस थ्री है, इसके पास तो तीनों इथाइल आ गए, इसका मतलब इथाइल थोड़ी है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या है सी एस थ्री दे रखा है, इसके पास दो सी एस थ्री है, लेकिन एक इथाइल ही ग्रुप होना चाहिए था। देखो यहाँ पे इथाइल ही ग्रुप है और यहाँ पे प्रोपाइल ग्रुप दे दिया, तो ये भी अपना आंसर नहीं हो सकता। यहाँ पे टर्सरी ब्यूटाइल बनाकर दे दिया, टर्सरी ब्यूटाइल अल्कोहल, यानी कि तीनों के तीनों सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री नहीं है दोस्तों, इथाइल है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे दिया वन थर्टी पांच नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, अब ये थैलिक एसिड दे रखा है, थैलिक एसिड की अमोनिया के साथ में रिएक्शन करवाओ, एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, एसिड बेस रिएक्शन हो गई दोस्तों। क्या मिल जाएगा, पहले तो एसिड बेस रिएक्शन यानी कि अमोनियम थैलेट का फॉर्मेशन हो गया, अमोनियम थैलेट, ये तो आपको ए मिल गया, ठीक है, ए अमोनियम थैलेट, इसका मतलब ये आपका ए है, ठीक है। फिर आपने क्या किया, इसको हीट कर दिया, हीट करोगे दोस्तों तो कार्बोक्स अमोनियम थैलेट दे रखा है, उसको हीट करोगे तो थैलेमाइड में चेंज हो जाएगा, एमाइड बन जाएगा दोस्तों, ये बन जाएगा यानी कि सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे N S two water release हो गया दोस्तों, ये बन गया। इसका नेम क्या है दोस्तों, अमोनियम थैलेट से बी मिल गया, और बी का नाम क्या है, थैलेमाइड, इसको क्या नेम है, थैलेमाइड, ठीक है, क्या नेम है इसका, थैलेमाइड। अब इस थैलेमाइड को वो कह रहा है कि स्ट्रोंग हीट कर दो, और ज्यादा हीट करिए तो इस बार अमोनिया रिलीज हो जाएगी और थैले से थैली में आ जाएगा दोस्तों, ये किसमें आ जाएगा, थैले से थैली में मिल गया, और इसे बोला जाता है थैलीमाइड, थैलीमाइड गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस, यानी कि रिएक्शन यहां से स्टार्ट होती है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है थैलीमाइड, ये आपका क्या मिल गया, सी। तो थैलीमाइड क्या है दोस्तों, ये है सी, सी थैलीमाइड है, यस जी हाँ। बी आपका क्या है दोस्तों, थैलेमाइड है ना कि थैलीमाइड, ठीक है, तो गलत हो गया। फिर अगर अपन बात करें तो थैलीमाइड ए है, नहीं रे, वो तो क्या था भला, ए तो आपका अमोनियम थैलेट था, यस कनो जी हाँ। आगे बढ़िए दोस्तों, कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ गया।
नेक्स्ट सवाल अगर अपन बात करें तो पार्ट बी में आपको कितने सवाल दे रखे हैं, 15 सवाल दे रखे हैं। तो देखिएगा दोस्तों, एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी देख लो, माइनस वाले इंक्रीज करेंगे एसिडिक स्ट्रेंथ को, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे। NO2 का माइनस आई इफेक्ट होता है, फ्लोरीन का माइनस आई इफेक्ट होता है, Cl के दो हो गए दोस्तों, तो ये तो गलत हो गया ऑर्डर। सबसे ज्यादा ये स्ट्रॉन्ग एसिड, उसके बाद में NO2, उसके बाद में फ्लोरीन आएगा। क्यों? क्योंकि आई इफेक्ट ज्यादा आ गए, तो जितने ज्यादा माइनस आई इफेक्ट आएंगे एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। फिर ये फोर फॉर्मिक एसिड दे दिया, एसिटिक एसिड दे दिया, ये सही है, लेकिन ये लो सबसे ज्यादा ये होना चाहिए था, इसका मतलब ये भी गलत, ये भी गलत। इसमें क्या दे दिया, बी आर दे दिया, फॉर्मिक एसिड दे दिया, एसिटिक एसिड, यस जी हाँ ये दे दिया आपको, ये आंसर राइट है आपका। फिर आपको देखो यहाँ प्लस आई ज्यादा दे रखा है, यहाँ प्लस आई कम दे दिया, इसका मतलब ये ऑर्डर आना चाहिए था, उल्टा आना चाहिए था दोस्तों, ये भी इनकरेक्ट हो गया। तो करेक्ट ऑर्डर पूछा था दोस्तों, कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। आगे बात करें तो वन 137 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे रखा है दोस्तों, सी टू एच टू दे रखी है, यानी कि C H triple bond C H दे दिया। फिर इसके दिल में आपने क्या डाल दिया दोस्तों, H two S O four डाल दिया, यानी कि H G plus two three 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 kelvin पे, ठीक है। कुचरोव रिएक्शन आपने क्या बना दी दोस्तों, C H two double bond C H O H, tautomerism करवा दो। कीटो जनरली अगर अपन बात करें तो keto form is more stable than enol, तो ए आपका ये मिल गया। फिर वो कह रहा है कि इसका ऑक्सीडेशन करवा दो। अब एल्डिहाइड ऑक्सीडेटेड होकर किस में चेंज हो जाएंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड में। ये आपको क्या मिल गया, बी। अब एसिड और बेस की रिएक्शन करवा दो, NaOH के साथ में रिएक्शन करवा दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा दोस्तों, सोडियम एसीटेट का फॉर्मेशन हो जाएगा, ये आपको सी मिल गया। फिर उसने कहा कि सोडा लाई रे, सोडा लाइम डाल दो दोस्तों, Na O H C A O three ratio one में होता है, इसकी रिएक्शन करवा दो दोस्तों, क्या मिल जाएगी, सी ओ टू रिलीज हो जाएगी और कार्बेनाइन का फॉर्मेशन होगा, सी एच थ्री, इसको एच दे देना, सी एच फोर यानी कि मार्स गैस यानी कि गोबर गैस का फॉर्मेशन हो ही जाएगा, ठीक है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा, सी एच फोर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, एराइल नाइट्रो कंपाउंड दे रखा है, जिसका आप चेंज करवाने की बात कर रहे हैं, यानी कि रिडक्शन करवाने की बात कर रहा है, वो कह रहा है not be a good choice, ठीक है। तो नाइट्रोबेंजीन आपको दे दिया, नाइट्रोबेंजीन की रिडक्शन अगर आप करवा दो किसके साथ में दोस्तों, अगर आपको H2 निकल प्लेटिनम प्लेडियम इन तीनों में से कोई भी दे रखा हो दोस्तों, वो तो किसमें चेंज कर देंगे दोस्तों, एमाइन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। ये आपके एनसीईआरटी की फर्स्ट मैकेनिज्म है प्रिपरेशन मेथड के लिए, यानी कि एमाइन के प्रिपरेशन के लिए। फिर अगर आप Fe plus S C L डाल दोगे तो भी यही हाल होगा, S N plus S C L डाल दोगे तो भी यही हाल होगा, और लेकिन अगर आप इसमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दोगे तो ये हाल नहीं होगा, किसमें चेंज हो जाएगा, एजोबेंजीन में कन्वर्ट हो ही जाएगा। ये एजोबेंजीन बन जाएगी दोस्तों, क्या बन जाएगी, एजोबेंजीन।
ठीक है, तो नाइट्रोबेंजीन किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, एजोबेंजीन। एरोमेटिक वाला है, अगर आपको एलिफेटिक दे दिया जाता और फिर वो कहता है कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दो तो किसमें चेंज कर देता, एमाइन में, लेकिन एरोमेटिक वाले को नहीं कर पाता, किसमें चेंज कर देगा, एजोबेंजीन में कन्वर्ट कर देगा। तो कौन सा सूटेबल नहीं है साहब, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड नहीं है, वो इसको एजोबेंजीन में कन्वर्ट कर देगा, एमाइन में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया, 139 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि फर्स्ट और सेकंड को आपस में मिला दो, benzene sulphonyl chloride. Benzene sulphonyl chloride की अगर अपन बात करें तो हिंसा करके बर्गर खा गया, हिंसबर्ग रीजेंट है। सल्फेनिलिक एसिड, सल्फेनिलिक एसिड याद करिए दोस्तों, आपको क्या दे दिया भला, एनिलीन दे दिया। अब एनिलीन की रिएक्शन करवा दो किसके साथ, सल्फोनेशन करवा दो कंसंट्रेट H2SO4 के साथ में। कंसंट्रेट H2SO4 के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। ये क्या मिल जाएगा, सी एच थ्री पॉजिटिव और H S O four negative positive, ये मिल गया दोस्तों। अब आपने इसको हीट कर दिया तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, पेरा, पे यानी कि para amino benzene sulphonic acid का फॉर्मेशन हो गया, ये मिल गया। इसको क्या बोला जाता है, सल्फेनिलिक एसिड बोला जाता है। अब एक में ही बेस है और एक में ही एसिड है, तो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी दोस्तों। और किसका फॉर्मेशन कर देगा वो, ज्विट्रायन का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि एन एच थ्री पॉजिटिव और एस ओ थ्री नेगेटिव, इसको बोलते हैं ज्विट्रायन। तो ज्विट्रायन का फॉर्मेशन कर लेगा दोस्तों, क्यों, क्योंकि एक में ही एक एसिड और एक बेस, ठीक है। अल्काइल डाइएजोनियम सोल्ट अनस्टेबल होता है एट रूम टेम्परेचर, क्यों, क्योंकि इसमें कॉन्जुगेशन नहीं होता है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है दोस्तों, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। एराइल डाइएजोनियम सोल्ट आपको पता है डाइज का फॉर्मेशन करता है, ठीक है, कपलिंग रिएक्शन शो करता है। तो मिला दो साहब, फर्स्ट को बी के साथ में और सेकंड को ए के साथ में, सेकंड को ए के साथ में, फिर आपको मिला दो आप थर्ड को फोर्थ के साथ में, थर्ड को फोर्थ के साथ में और फोर्थ को किसके साथ में भला, थर्ड के साथ में। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो 140 नंबर सवाल, वो कह रहा है कि डज not amine, amine का फॉर्मेशन को नहीं कर सकता दोस्तों, एमाइन का फॉर्मेशन वो नहीं करेगा जिसको करने की आदत नहीं होगी। एमएनडीएस रिडक्शन, एनसीईआरटी में नाम नहीं है, एसेंट ऑफ एमाइन लिखा हुआ है दोस्तों। ये किसमें चेंज कर देगा, C two H five C H two amine में कन्वर्ट कर देगा। ये एमाइड दे रखा है दोस्तों, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, इसको किसमें चेंज कर देगा, एमाइन में चेंज कर देगा। लो जी, इसके दिल में H2SO4 डालेंगे तो ये कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस कर देगा और किसका फॉर्मेशन कर देगा, एसिटिक एसिड का, और इसको रिड्यूस कर देगा दोस्तों डबल बॉन्ड, यानी कि इमीन को किसमें चेंज कर देगा, एमाइन में। नाइन कंटेनिंग कंपाउंड जितने भी दे रखे हैं उन सबको लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड किसमें चेंज कर देता है, एमाइन में चेंज कर देता है, एक्सेप्ट नाइट्रोबेंजीन।
फिर कौन सा कर नहीं पाएगा दोस्तों, एमाइन का फॉर्मेशन ये नहीं कर पाएगा, क्यों? क्योंकि ये तो एसिटिक एसिड बना दिया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 141 नंबर सवाल की क्या कह रहा है दोस्तों, ये ग्लूकोज की बात हो रही है। Glucose explain only the cyclic structure को एक्सप्लेन कौन करता है दोस्तों, आपके एनसीईआरटी में लिखा हुआ है साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज। उसमें दो छोटी छोटी लाइनें लिखी हुई है। फर्स्ट लिखी हुई है कि ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, फिर भी वो सिर्फ रीजेंट के साथ में रिएक्शन नहीं करता, सोडियम बाइसल्फाइड के साथ में एडिशनल प्रोडक्ट नहीं बनाता, ठीक है। और फिर नीचे सेकंड लाइन लिखी हुई है कि ग्लूकोज का पेंटा एसीटेट यानी कि glucopenta acetate of glucose hydroxyl amine के साथ में भी रिएक्शन नहीं करता। इसका मतलब ग्लूकोज ओपन चेन में नहीं है, किस फॉर्म में है, साइक्लिक स्ट्रक्चर में, उसका अल्फा और बीटा फॉर्म में मिलता है। तो यहाँ पे बात कर लो, ग्लूकोज पेंटा एसीटेट का फॉर्मेशन कर रहा है, जी हाँ करता है, लेकिन ग्लूकोपेंटा एसीटेट का फॉर्मेशन करता है तो इसके साइक्लिक स्ट्रक्चर को नहीं बनाता, वो ओपन स्ट्रक्चर के बारे में बात करता है। तो यहाँ साइक्लिक स्ट्रक्चर की बात हो रही है। Glucose react with hydroxyl amine form oxime, ये भी करता है, लेकिन वो साइक्लिक स्ट्रक्चर की बात कर रहा है। Glucopenta acetate of glucose does not react with hydroxyl amine, yes यही बात सत्य घटना पर आधारित है, ठीक है। तो थर्ड सही हो गया। फिर क्या कह रहे हैं, glucose is oxidise by nitric acid gluconic acid, ये भी बात सही है, लेकिन किसकी बात हो रही है दोस्तों, साइक्लिक स्ट्रक्चर की बात हो रही थी, वो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो वो क्या कह रहा है कि कौन सा ट्रू नहीं है साहब, किसके कंपेयर में, अमाइनो एसिड के कंपेयर में। Alpha amino acid are constitute of all protein, जी हाँ जितने भी अल्फा एसिड है वो किसका मेन कंपोनेंट है, भला प्रोटीन का ही है। अल्फा अमीनो एसिड का मेन कंपोनेंट है किसमें, प्रोटीन में। फिर alanine having a one amino acid and one carboxylic acid, जी हाँ एलानिन में एक तो सी डब्ल्यू एच ग्रुप होता है और एक एन एस टू ग्रुप होता है। फिर क्या कह रहा है कि मोस्टली जितने भी नेचर में मिलेंगे अमाइनो एसिड वो एल फॉर्म में मिलते हैं, और ये कह रहा है डी फॉर्म में, इसका मतलब यही इनकरेक्ट हो गया दोस्तों। एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है, मोस्टली जितने भी हैं वो सारे के सारे अमीनो एसिड एल फॉर्म में मिलते हैं, नहीं कि डी फॉर्म में, इसका मतलब ये इनकरेक्ट हो गया। ग्लाइसिन के अलावा जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे ऑप्टिकली एक्टिव है, क्योंकि हर किसी में कायरल कार्बन है। ग्लाइसिन अपना N S two, C H two और सी डब्ल्यू एच है, इसके पास कायरल कार्बन नहीं है, ठीक है। तो कौन सा आंसर, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो वो कह रहा है कि कौन सा कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड है साहब। कार्बोहाइड्रेट के लिए जनरली डेफिनेशन अगर अपन लिखते हैं कि optically active carbonyl compound, polyhydroxy, polyhydroxy carbonyl compound जिसके पास है वो आपका क्या है भला, कार्बोहाइड्रेट है। तो पॉलीहाइड्रोक्सी का मतलब क्या हो गया, दो या दो से ज्यादा, ठीक है। तो कार्बोनिल ग्रुप भी होना चाहिए, इसके पास दो हाइड्रोक्सी ग्रुप तो है लेकिन कार्बोनिल ग्रुप नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। इसमें देखो कार्बोनिल ग्रुप भी है और दो OH ग्रुप भी है और कायरल भी है, सारी डेफिनेशन इसके ऊपर सेट बैठ रही है। फिर एक एसीटोन नहीं हो सकता दोस्तों, इसके पास डाई कीटो फॉर्म हो गई, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, कार्बोहाइड्रेट सेकंड है।
डी ग्लूकोज दे दिया, रिएक्ट विद हाइड्रोक्सिल अमाइन, ठीक है, ऑक्सीम का फॉर्मेशन कर रहा है, वो ऑक्सीम की स्ट्रक्चर की बात कर रहा है। अब आपको बताएं दोस्तों कि अल्फा डी ग्लूकोज की स्ट्रक्चर कैसी होती है। थर्ड नंबर का कार्बन का OH जो होता है वो लेफ्ट हैंड साइड में होता है, बाकी सारे के सारे राइट हैंड साइड में होते हैं। तो इसकी स्ट्रक्चर जब आप बनाओगे तो क्या बनाते हो दोस्तों कि थर्ड नंबर का जो OH है वो किस साइड में मिलेगा, लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा, बाकी सारे के सारे क्या मिलते हैं, राइट हैंड साइड में मिलते हैं, CH2 और OH, 1 2 3 4 5 6, यानी कि थर्ड नंबर का OH क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में है, ठीक है, बाकी सारे राइट हैंड साइड में। ये डी ग्लूकोज है, इसकी पूरे की मिरर इमेज क्या हो जाएगी, L, आधी अधूरी की नहीं, पूरे की मिरर इमेज क्या हो जाएगी, L glucose हो जाएगी। अब इसकी रिएक्शन करवा दो, हाइड्रोक्सिल एमाइन के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, ठीक है, ऑक्सीम का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब इसमें देखो वन टू थ्री, थ्री और फोर दोनों हो गए, इसका मतलब ये ग्लूकोज की स्ट्रक्चर नहीं है, ये किसकी है, गैलेक्टोज की स्ट्रक्चर है। फिर अगर अपन बात करें तो दो और तीन दोनों हो गए, इसका मतलब ये मेनोज की स्ट्रक्चर है, ठीक है। फिर अपने दो और चार नंबर दोनों हो गए, ये ग्लूकोज की स्ट्रक्चर नहीं हो सकती, ना मेनोज की है ना गैलेक्टोज की है। फिर देखो वन टू थर्ड नंबर का OH लेफ्ट हैंड साइड में है, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा आपका, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो दोस्त क्या कर रहे हैं, करेक्ट ऑप्शन मिला दो साहब, कोड मिला दो फर्स्ट को सेकंड के साथ में। फाइबर, फाइबर कौन से होते हैं जिसमें strong intermolecular attraction force present होते हैं, हाइड्रो लाइक हाइड्रोजन बॉन्डिंग कौन है दोस्तों, नाइलॉन सिक्स सिक्स। इलास्टोमर जिसमें वीक इलेक्ट्रोफाइल होते हैं और वीक इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स होते हैं। वीक इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स किसमें पाए जाते हैं दोस्तों, फाइबर में पाए जाते हैं। और फाइबर का एग्जांपल कौन है दोस्तों, जितने भी क्या नाम है सिंथेटिक रबर हैं, रबर जिसमें आ रहा है, रबर का एग्जांपल ब्यूनाएस, ब्यूनाएस, ठीक है, नियोप्रीन, आइसोप्रीन, ये रबर जितना भी आ रहा है, चाहे सिंथेटिक हो चाहे कैसा नेचुरल हो, वो सारा का सारा किसमें है, इलास्टोमर का एग्जांपल है दोस्तों। तो ब्यूना एन सिंथेटिक रबर है दोस्तों, सेकंड के साथ में मिला दो। थर्मोसेटिंग, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक दे दिया दोस्तों। थर्मोप्लास्टिक की अगर अपन बात करें दोस्तों तो इनमें इन दोनों के बीच के इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स होते हैं। इलास्टोमर से तो क्या होते हैं ज्यादा और फाइबर से होते हैं कम, ठीक है। और इसमें जो एग्जांपल आएगा आपका वो पीवीसी है, कौन सा है, पीवीसी है। और पॉलीथीन है, वो किसका एग्जांपल है, थर्मोप्लास्टिक का एग्जांपल है। और थर्मोसेटिंग में आपको पता है इसमें क्रॉस लिंकेड पाए जाते हैं दोस्तों, और cross linked in intramolecular attraction force से अलग कहानी है इनकी, इनको दोबारा यूज में नहीं कर सकते आप किसको, थर्मोसेटिंग में। इसका एग्जांपल है phenol formaldehyde resin, urea formaldehyde resin, मेले में गई एमाइन यानी कि मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, मेले में गई एमाइन मेलामीन, मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, मेले में गई एमाइन बर्तन लेकर वापस आई, इसका मतलब इसका यूज जो किया जाता है मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड का वो कोकरी इंडस्ट्री में किया जाता है, यानी कि बर्तन बनाने के लिए। जो टेंट में जितने भी आप बर्तन का यूज करते हो प्लास्टिक वाले, वो सारे के सारे मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड के बने होते हैं जनरली अगर अपन बात करें तो।
थर्मोसेटिंग में किसका एग्जाम्पल हो गया? बेकेलाइट का। और थर्मोप्लास्टिक की अगर अपन बात करें तो किसमें चला गया? पीवीसी में चला गया। तो मिला दो दोस्त, फाइबर को किसके साथ में मिलाओगे? फाइबर को नाइलॉन सिक्स के साथ में मिला दो, यानी कि फोर के साथ में, और फोर एक ही है दोस्तों, मिला दो, ठीक है। फर्स्ट को फोर के साथ, सेकंड को आपने ब्यूना ब्यूना एन एन के साथ में मिला दिया। थर्मोसेटिंग को आपने किसमें? फर्स्ट के साथ में, और इसको थर्मो किसके साथ? प्लास्टिक के साथ। नेक्स्ट आगे बात करें तो कौन सा आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा आपका। नेक्स्ट सवाल आपको दे रखा है दोस्तों, कोपोलीमर की बात कर रहा है। कोपोलीमर का मतलब हो गया जिसमें मोनोमर डिफरेंट हो, ठीक है, और कंडेंसेशन पॉलीमर हो। कंडेंसेशन पॉलीमर का एग्जांपल यानी कि कोपोलीमर, हेटेरोपॉलीमर जिसको बोला जाता है, यानी कि सह बहुलक। पॉलीप्रोपीन, इसमें एक ही प्रकार की यूनिट प्रेजेंट है, उसको अपन क्या बोलते हैं दोस्तों? एक ही प्रकार की यूनिट प्रेजेंट है उसको क्या बोला जाता है? होमोपॉलीमर बोला जाता है। तो पॉलीप्रोपीन का मतलब C S three C H double bond propene दे दिया, प्रोपीन का पॉलीमराइजेशन करवा दो। बेकेलाइट क्या होता है? फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन होता है, ये कोपोलीमर का एग्जांपल है। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड का पॉलीमर होता है दोस्तों, तो इसमें एक ही टाइप के एकलक हैं यानी कि मोनोमर्स हैं। और पॉलीस्टाइरीन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो C H double bond C H two vinyl phenyl बोला जाता है। विनाइल बेंजीन का नेम क्या है? स्टाइरीन है। यही एक ही प्रकार का है, इसमें मोनोमर्स है, इसका मतलब कौन सा आ जाएगा? कोपोलीमर का एग्जाम्पल आपका बेकेलाइट है। फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन से क्या मिलता है? ऑर्थो और पेरा, और ऑर्थोमेटा, ऑर्थो और पेरा, ठीक है, प्रोडक्ट मिलता है। यानी कि क्या मिल जाता है जब आप फिनोल की रिएक्शन करवाते हो किसके साथ में भला? फिनोल की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में आपने रिएक्शन करवा दी, एसिडिक या फिर बेसिक मीडियम में आपने रिएक्शन करवाई तो ऑर्थो और पेरा प्रोडक्ट मिलता है, जिसमें से आपको ऑर्थो वाले को क्या कर देना है? पॉलीमराइजेशन करवा देना है, तो क्रॉस लिंकेज मिल जाएंगे, यानी कि आपको लीनियर पॉलीमर मिलता है, जिसको आप क्या बोलते हो? नोवोलैक का नेम देते हैं दोस्तों, नोवोलैक। अब नोवोलैक को फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में हीट किया जाता है तो क्रॉस लिंकेड मिल जाते हैं, जिसको बेकेलाइट बोला जाता है, ठीक। चलो आगे बात करें तो 147 नंबर सवाल, अट्रैक्शन वीक की बात कर रहा है। वीकेस्ट किसमें है दोस्तों? इलास्टोमर में, अभी थोड़ी देर पहले ही अपने बात की थी। सबसे स्ट्रॉन्ग किसमें है? फाइबर में। और उससे इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में कौन आ जाता है? थर्मोप्लास्टिक। इसकी तो कहानी अलग है दोस्तों, इसमें तो क्रॉस लिंकेड होते हैं, ठीक है, इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस नहीं होते, इसमें क्रॉस लिंकेड बन जाते हैं। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो इसका आंसर कौन सा आ गया? फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो 148 नंबर सवाल, अमाइनोग्लाइकोसाइड। अमाइनोग्लाइकोसाइड क्या होते हैं दोस्तों? एंटीबायोटिक्स होते हैं। कैसे होते हैं? एंटीबायोटिक्स होते हैं। और सुक्रोलोज कैसा होता है दोस्तों? सुक्रोलोज आर्टिफिशियल स्वीटनर है दोस्तों। आशा याद आ रहा होगा, धुंधला धुंधला आशा। ए क्या है? एस्पार्टम। एस का मतलब सुक्रोलोज, सेक्रीन, और ए का मतलब एलिटम, ऑल टाइम मीठा। और ये एस क्रीम यानी कि एस्पार्टम मीठे के लिए, यानी कि ठंड में ठंडे पदार्थों के लिए यूज करते हैं, तो वो क्या है?
ठीक है, ये unstable at cooking temperature. Sucralose stable at cooking temperature. ये क्या दे दिया आपको, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दे दिया दोस्तों, यानी कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है दोस्तों, एंटासिड होता है। और सोडियम लोराइल सल्फेट कैसा होता है दोस्तों, एनायनिक डिटर्जेंट होता है, यानी कि क्लीनिंग डिटर्जेंट। तो मिला दो दोस्तों, ग्लाइकोसाइड को आपने अमीनो ग्लाइकोसाइड को मिला दिया किसके साथ, एंटी एंटीबायोटिक्स के साथ में। तो ए को आपने किसके साथ मिला दिया, फोर के साथ में, तो ए को फोर के साथ में। बी को आपने सुक्रोलोज को किसके साथ में मिला दिया दोस्तों, थर्ड के साथ में। फिर आपको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एंटासिड है और सोडियम लोराइल सल्फेट आपका क्या है दोस्तों, डिटर्जेंट है। इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर आपको मिल गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो स्टेटमेंट की बात हो रही है, एनाल्जेसिक है, पेन किलर इफेक्ट होते हैं, जी हाँ पेन किलर होते हैं, ठीक है, राइट बात है। एंटीबायोटिक्स जितने, एंटीसेप्टिक सॉरी एंटीसेप्टिक जितने भी हैं वो बैक्टीरिया को क्या, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या करती हैं भला, उसकी ग्रोथ को रोक देती हैं या फिर उनको मार देती हैं, उसी का ही काम करती हैं, ये भी बात सही है। एंटी हिस्टामिन जो होती हैं उनका हिस्टामिन, एंटी हिस्टामिन जो होती हैं वो हिस्टामिन के काम में टांग अड़ाती हैं। अगर अपने को सर्दी जुकाम हो गया तो वो हिस्टामिन ठीक कर सकती हैं, अपना काम कर सकती हैं, वो बॉडी में अपने आप ठीक कर सकती हैं दो चार दिन में। लेकिन अपन क्या करते हैं, टेबलेट लेके उसके काम में बीच में टांग अड़ा देते हैं कि तू रहने दे, हम बाहर से बंदे बुलाकर यानी कि बाहर से टेबलेट लेकर अपन ठीक करवा लेंगे। तो वो क्या हो गया कि हिस्टामिन के काम में टांग अड़ाना, ठीक है, उससे क्या बोला जाता है, हिस्टामिन सही बोल रहा है, हिस्टामिन के काम में टांग किसने अड़ा दी, एंटी हिस्टामिन में अड़ा दी। एंटी हिस्टामिन कौन से हैं, डीडी भारती ऑन टाटा स्काई, ठीक है। तो कौन सा है, तीनों के तीनों स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, सही है। इसका मतलब अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, point two percent solution of phenol का जो है वो किसका यूज किया जाता है एज ए एंटीसेप्टिक, और वन परसेंट सॉल्यूशन दोस्तों फिनोल का है वो पोछे मारने के काम आता है, डिसइंफेक्टेंट है। तो पहला क्या है दोस्तों, एंटीसेप्टिक और दूसरा डिसइंफेक्टेंट, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। ये था दोस्तों अपना पेपर सॉल्यूशन। मस्त रहें, स्वस्थ रहें, खुद का ख्याल रखें। All the best, good luck, जय CLC दोस्तों।